साथियों याद करिए कॉंग्रेस के समय क्या हाल था यहां बम फुडते थे आतंगवादी गोलिया चलाते थे निर्दोशों को मोत के घाट उतारते थे और दिल्ली की सरकार पाकिस्तान को लव लेटर भेचती थी लव लेटर अमन की आस लगाती थी अमन की आस पाकिस्तान जितने लेटर जाता थे उससे ज़्यादा आतंगवादी बेचता था और बम गोले लेकर वो देश में खुन की होली खेलते थे और जब आपने एक वोट दिया न उस वोट ने मुझ में इतना दम भर दिया इतना दम भर दिया मैंने आते ही कह दिया इन पिजन बहुत हो चुका है अभी एक खेल नहीं चलेगा मा भारती का अपमान नहीं सवंगा निर्दोशों को नहीं मारने दूंगा आज नया भारत डोजियर नहीं भी देता यह नया भारत है गर्म में गुसकर मारता है सर्जिकल स्ट्राइक एर स्ट्राइक के तमाचे ने पाकिस्तान को हिला कर रग दिया था पहले एक समय ऐसा था कोई महिना ऐसा नहीं जाता था कि जब जारखन बिहार के इस इलाके से देश की सेवा करते करते हमारे नौजवान सीमा पर शहीद न होते हो कश्मीर में सहीद न होते हो और तिरंगे में लिपट करके उनकी शरीर वापिस ना आते हो यह हर महिने चलता था आज वो सब बंद हो चुका है यह आपके वोट ने किया है एक मोस्तिती थी जब आतंक की हमले के बाद कॉंग्रेस की डरपोक सरकार दुनिया भर में जा जाकर रोती थी यह इस्तिती की पाकिस्तान वो वक्त चला गया जब हम दुनिया में जाकर के रोते रहे आज्तिती यह हैं पाकिस्तान दुनिया भर में जा जाकर के रो रहा है बचाओ बचाओ चिला रहा है आज पाकिस्तान के नेता कॉंग्रेस के इस हजादे को पीम बिनाने के लिए दुआ कर रहे हैं लेकिन मजबूत भारत तो अब मजबूत सरकार ही चाहता है यह द्रस्ट से दिखाता है पूरा हिंदुस्तान में से हर कोई कहता है मजबूत भारत के लिए मजबूत सरकार मजबूत सरकार के लिए मोदी सरकार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार